नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने यूट्यूब चैनल desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, pyaj nursury लगाने के बाद में किसान भाई कोशिश करते हैं कि उसे जल्दी कैसे तैयार किया जाए और उनके मन में वहीं से सवाल पैदा होते हैं कि इसमें कौन सा टानिक डाला जाए, कब डाला जाए जिससे कि यह जल्दी तैयार हो और जल्दी लगाने पर उसका उत्पादन जल्दी आए। और इसमें सच्चाई भी काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि प्याज की नर्सरी हम जितनी जल्दी तैयार करते हैं और जितनी जल्दी खेतों में रिप्लांट करते हैं उतना ही हमारा उत्पादन अधिक आता है। आज के वीडियो में वही सभी जानकारी देने वाले हैं कि प्याज की नर्सरी में टानिक कब डालना चाहिए और कौन सा टानिक सबसे बेस्ट रहता है और कौन सी अवस्था पर कौन सा टानिक डालना चाहिए, और साथ ही साथ बताएंगे कि कौन सा टानिक क्या काम करता है, कौन सा टानिक हाइट बढ़ाता है, मोटाई कौन सा टानिक बढ़ाता है, प्याज की नर्सरी को हरा भरा कौन सा टानिक रखता है, उन सभी टानिक की समय समय पर इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आए और वीडियो पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए तो आपका प्यार हम तक पहुंचाने के लिए आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ सके और हम नई नई वीडियो ऐसे ही रोज़ लेकर आते रहें। और किसानों तक यह जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचाने के लिए आप व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर भी जरूर करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती और किसानों से जुड़े हर एक मुद्दे की जानकारी को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे कि हम जो भी वीडियो डालेंगे, खेती से संबंधित जानकारी डालेंगे या मंडी भाव से संबंधित जानकारी डालेंगे, वह आप तक बिना देरी के जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगी। तो आप चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, वैसे तो हमने चैनल पर प्याज की नर्सरी कैसे तैयार करें, शुरुआत में खेत तैयारी, उर्वरक और जो है नर्सरी डालने के तरीके से संबंधित सभी वीडियो डाल रखे हैं। बाद में आपको कितने दिनों पर कौन सा फंगीसाइड देना है, कौन सा इंसेक्टिसाइड देना है, जिससे कि पौध कटने की या गलने की समस्या ना हो, वह वीडियो भी हमने डाल दिया है। पर आज के वीडियो में best tonic और उनकी जानकारी देने वाले हैं। तो किसान साथियों, सबसे पहले आपको बता दूं कि प्याज की नर्सरी में जब पंद्रह दिन तक होती है, वहां तक हमें प्याज की नर्सरी के साथ कोई भी छेड़छाड़ या उर्वरक या टानिक नहीं देना चाहिए। पंद्रह दिन के बाद जैसे ही हमारी नर्सरी अच्छे से खेत से बाहर हो जाए, अच्छे से हमें दिखने लग जाए और वह तीन इंच के आसपास की हो जाए, तब हमें सबसे पहले फंगीसाइड का स्प्रे करना है। क्योंकि नर्सरी अगर रोग मुक्त रहेगी, उसमें कोई भी रोग नहीं होगा तो उसकी चाल वैसे ही अच्छी चलती रहेगी। और अगर नर्सरी में रोग है, उसके बाद हम अगर कुछ टानिक देते हैं और सब कुछ दो खाद उर्वरक देते हैं तो वह किसी काम का नहीं रहता है। तो सबसे पहले हमें पंद्रह दिन के आसपास फसल की सुरक्षा करनी है। तो उसमें आपको कौन सा फंगीसाइड, इंसेक्टिसाइड लेना है, वह जानकारी का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या चैनल पर मिल जाएगा, तो वह आपको सबसे पहले लाकर स्प्रे करना है। उसके बाद बात आती है टानिक की कि टानिक का स्प्रे कब करना चाहिए। तो टानिक का स्प्रे हमें 22 से 25 दिन के आसपास करना चाहिए। 22 दिन से पहले हमें टानिक का स्प्रे नहीं लेना है, क्योंकि 22 दिन से पहले पौधा काफ़ी छोटा होता है और उसमें टानिक काफ़ी कम काम करता है। तो 22 दिन के बाद में हमें टानिक का स्प्रे करना है। अब सवाल आता है कि कौन से टानिक का स्प्रे करना है। तो किसान साथियों, यह डिपेंड करता है आपकी प्याज की नर्सरी की ग्रोथ के ऊपर, उसमें कौन सी कमजोरी है, उसमें कौन से पोषक तत्व की कमी लग रही है, उस हिसाब से आपको टानिक का चयन करना है। तो किसान साथियों, सबसे पहले बात करें कि आपकी प्याज की नर्सरी अच्छी अवस्था में चल रही है, उसमें कुछ मामूली ही हमें कमजोरी देखने को मिल रही है, उसकी कमज़ोर ग्रोथ हमें हल्की सी देखने को मिल रही है, तो आप जो एनपीके वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र जो होता है एनपीके उन्नीस उन्नीस उन्नीस, उसका लिक्विड फॉर्म या जो पाउडर फॉर्म होता है उसका स्प्रे आप कर सकते हो। अगर मात्रा की बात करें तो किसान साथियों, जो 25 लीटर की अपनी टंकी होती है उसमें 40 से 45 ग्राम आपको वाटर सोल्यूबल एनपीके लेना है और उसका स्प्रे आपको शाम के समय सिंचाई करने के बाद में करना है। सिंचाई करने के एक दो दिन बाद तक भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर शाम के समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। और आपको एनपीके उन्नीस उन्नीस का सिंगल स्प्रे करना है, उसमें कोई भी फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड या कोई भी दूसरी दवाई आपको उसके साथ में नहीं मिलानी है। तो आपकी जो हल्की ग्रोथ रुकी हुई है या उसमें हल्का पीलापन है तो वह भी समाप्त हो जाएगा और आपकी नर्सरी की ग्रोथ अच्छी होने लगेगी। ये तो बात हो गई नॉर्मल कंडीशन में जब नर्सरी हो तब। अब अगर आपकी नर्सरी की चाल काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर लग रही है, उसमें पीलापन भी अधिक है और उसकी चाल जो सामान्य चाल है उससे आधी गुण रफ्तार में ही चल रही है, तो फिर आपको एनपीके वाटर सोल्यूबल एनपीके की जगह टानिक का स्प्रे करना चाहिए, जिसमें कि आप कृषि रसायन का जो पोषक सुपर होता है, पौधे की ग्रोथ बढ़ाने के साथ साथ उसकी हाइट बढ़ाने की क्षमता भी होती है, तो उसका स्प्रे कर सकते हो। उसकी अगर मात्रा की बात करें तो आपको उसकी दो एम एल प्रति लीटर के हिसाब से मात्रा लेकर जो है, यानी कि 25 लीटर की टंकी में 40 से 50 ग्राम या 50 एम एल आप दवाई लेकर जो है पोषक सुपर का स्प्रे कर सकते हो। जिससे कि आपकी जो नर्सरी है उसमें पीलापन भी समाप्त होगा और उसकी जो रफ्तार है या ग्रोथ है वह काफ़ी अच्छे से बढ़ने लगेगी। आप इसका रिपीट स्प्रे भी आठ दिन के अंतराल पर ले सकते हो। उसके बाद आपको अगर और भी जल्दी पौधे की हाइट बढ़ानी है, पौधे की लंबाई काफ़ी कम लग रही है आपको, तो उसके लिए आपको जो जिब्रेलिन एसिड होता है उसका स्प्रे भी कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा कंपनियां जिब्रेलिन एसिड बना रही हैं, जो कि zero zero point zero one के नाम से जिब्रेलिन एसिड मार्केट में आपको मिल जाता है। तो उसकी मात्रा भी आपको 25 लीटर की जो टंकी होती है उसमें 7 से 8 ग्राम मात्रा जिब्रेलिन एसिड की लेकर आपको स्प्रे कर सकते हो। पौधे की हाइट काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगेगी और पौधा एकदम से ग्रोथ करने लगेगा। उसके बाद बात करें कि आपके पौधे में काफ़ी ज़्यादा पीलापन है और ऊपर की पत्तियाँ काफ़ी ज़्यादा पीली पड़ रही हैं और जड़ों का जमाव सही नहीं हो पा रहा है, तो उसमें हमें अगर पोषक तत्वों की कमी महसूस हो रही है तो फिर हमें उसमें पोषक तत्व युक्त जो टानिक होते हैं उनका स्प्रे करना है, जैसे कि पोषक तत्व में विटामिन और ऐसे सभी जो सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं उनका मिश्रण होता है। तो उसमें आप जो विंची विन के नाम से एक टानिक आता है जो कि काफ़ी बेस्ट रिजल्ट देता है, तो उसको स्प्रे करने के साथ ही आपके पौधे में पोषक तत्व की कमी दूर हो जाएगी और वह काफ़ी जल्दी रफ्तार के साथ ग्रोथ करने लगेगा और जल्दी तैयार हो जाएगा। उसकी अगर मात्रा की बात करें या उससे मिलते जुलते कोई प्रोडक्ट हो तो वह भी आप ले सकते हो, जिसमें काफ़ी ज़्यादा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के साथ विटामिन भी हो तो वह आप ले सकते हो। उसकी मात्रा की बात करें तो उसकी मात्रा भी आपको 25 लीटर की टंकी में 7 से 8 एमएल रखनी है और 22 दिन के बाद में ही उसको स्प्रे कर देना है। उसका रिपीट स्प्रे भी आप 7-8 दिन के अंतराल पर ले सकते हो। उसके साथ ही एक बेहतरीन टानिक है क्रांति के नाम से जो टानिक आता है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के साथ साथ जो है पौधे की जो वृद्धि करने के जो पोषक तत्व उसमें मौजूद होते हैं तो उसका स्प्रे भी आप कर सकते हो। उसकी मात्रा भी आपको 40 से 50 एमएल प्रति 25 लीटर की टंकी के हिसाब से लेना है और 7 से 8 दिन में उसका भी रिपीट स्प्रे कर देना है। तो किसान साथियों, ये बताए गए टानिक में से आप कोई से भी टानिक अगर लेकर शुरुआती अवस्था में स्प्रे करते हो तो इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपकी नर्सरी काफ़ी जल्दी जल्दी तैयार हो जाए। किसान साथियों, आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। इन बताए गए टानिक में से आप एक कोई सा भी टानिक लेकर बताई गई मात्रा के अनुसार स्प्रे अगर करते हो तो आपकी सभी परेशानी खत्म हो जाएगी और आपकी जो नर्सरी है वह जल्दी ग्रोथ करने लगेगी और उसमें पीलापन भी समाप्त हो जाएगा। हमने 3 से 4 टानिक इसलिए बताए हैं क्योंकि सभी क्षेत्रों में सभी टानिक नहीं चलते हैं, इसलिए इनमें से कोई भी टानिक आपको जो अवेलेबल हो, आपकी बजट में हो, उसका आप स्प्रे करके और अपनी फसल में जो आवश्यकता महसूस हो रही है उसके हिसाब से आपको लेकर स्प्रे करना है। क्योंकि कुछ टानिक हाइट बढ़ाते हैं, कुछ पौधे की ग्रोथ बढ़ाते हैं, कुछ पीलेपन के लिए होते हैं, कुछ सूक्ष्म पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए होते हैं। तो इसलिए आपके जो पौधे में जो भी कमी लग रही है या आपके यहाँ पर पौधे में जो भी जो आपको डिफिशियंसी लग रही है उसके हिसाब से आपको इस जो बताए गए टानिक में से या एनपीके ले सकते हो और उसका स्प्रे बताई गई मात्रा में कर सकते हो। और आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी नर्सरी जल्दी तैयार होगी और समय पर रोपाई उसकी हो जाएगी। किसान साथियों, यह थी प्याज में nursery में best tonic कौन सा है और कब डालना है उसकी जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और आपके कोई सवाल या सुझाव इस जानकारी के बारे में या अन्य किसी जानकारी के बारे में हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे। आप कितने दिन में और कौन से टानिक का उपयोग करते हैं, कितनी मात्रा में करते हैं, वह सभी जानकारी अभी किसान साथियों के साथ साझा करने के लिए कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो। नर्सरी कब लगाई, कितनी मात्रा में लगाई, वह भी आप कमेंट कर सकते हो, जिससे कि सभी किसान भाई इस जानकारी से अवगत हो सके। और आपने कौन सी क्वालिटी या कौन सी वेराइटी की नर्सरी लगाई है वह जानकारी भी आप किसान साथियों के साथ साझा कर सकते हो। अगर आपने जानकारी को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन-कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। और किसान साथियों, चैनल पर प्याज की खेती से संबंधित, प्याज के भंडारण से संबंधित नर्सरी की संपूर्ण जानकारी आगे भी और जो डालेंगे या डाल रखी है उससे संबंधित सभी जानकारी आप चैनल पर जाकर देखें। और डिस्क्रिप्शन में आपको एक प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, उस पर जाकर भी आप प्याज की खेती और भाव, मंडी भाव और भंडारण की जानकारियाँ सभी देख सकते। सभी जानकारियों को आप देखें, पूरा देखें। चैनल आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक यह पहुंचाने के लिए व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर भी जरूर करें। महत्वपूर्ण समय देकर आपने जानकारी को पूरा देखा, उसके लिए आपका विशेष धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।